जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel DK fire safety academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम फिर से फायरमैन की नोट जो वैकेंसी है उसका नोटिफिकेशन लेकर आ गए हैं, न्यू फायर वैकेंसी 2021। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको इंडिया में आने वाली फायर डिपार्टमेंट से संबंधित हर वैकेंसी एवं हर तरह की इंफॉर्मेशन की जानकारी आप तक तुरंत पहुंच सके। तो चलो आज की जो न्यू वैकेंसी है इस पर नज़र डालते हैं। वैसे तो हमने इसका नोटिफिकेशन आते ही टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया था, तो इसका नोटिफिकेशन आया था, नोटिफिकेशन आते ही इसका टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया था, लेकिन फिर भी कुछ स्टूडेंटों को प्रॉब्लम हो रही थी कि सर इसका फॉर्म कैसे अप्लाई करें, फॉर्म भरने की लास्ट डेट कितनी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कितनी क्या इसमें सैलरी रहेगी। तो आपके हर डाउट को संशोधन करने के लिए हम यूट्यूब पर आ गए हैं। तो सारी जानकारी आपको हिंदी के अंदर बताई जाएगी इसके अंदर। तो इसके अंदर जो योग्यता रखी गई है वो दसवीं पास इसके अंदर योग्यता रखी गई है। आयु रखी गई है अट्ठारह से पच्चीस साल। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जम्मू कश्मीर में पुलवामा हमले में हुई जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे उनके चरणों में। तो सभी मेरे प्यारे दोस्त हैं, दो मिनट के लिए मौन रखेंगे, फिर आगे अपन अपनी कंटिन्यू क्लास करते हैं।
जय हिंद, जय भारत। तो चलो अब हम अपन क्लास को कंटिन्यू रखते हैं, क्लास यानी वीडियो को कंटिन्यू रखते हैं। हमारी क्लास भी चलती है यूट्यूब चैनल पर, तो क्लास का नाम आ जाता है जल्दी जल्दी में। तो जो ये वैकेंसी आई हुई है यह एयरफोर्स से आई हुई है। कहाँ से आई हुई है? ये आई हुई है भारतीय वायुसेना बड़ोदरा से आई हुई है। इसके अंदर जो पोस्ट क्या क्या रखी गई है, तो इसके अंदर है फायरमैन की पोस्ट है, मल्टीटास्क की स्टाफ की पोस्ट है और अन्य भर्ती इसके अंदर दी गई है।
अब भाई इसके अंदर जो योग्यता रखी गई है, योग्यता कितनी रखी गई है, तो दसवीं पास इसके अंदर योग्यता रखी गई है। अब ये फॉर्म कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो ये फॉर्म महिला और पुरुष दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। जो ये फॉर्म भाई कैसा रहेगा इसका मोड, तो ये रहेगा, ये रहेगा जो रहेगा ऑफलाइन रहेगा। ये फॉर्म आपको ऑफलाइन भरना पड़ेगा। अब भाई इसके अंदर जो आयु कितनी दे रखी है, तो जो फायरमैन के अंदर आयु दे रखी है वो कितनी दे रखी है, वो दे रखी है अट्ठारह से पच्चीस। इन सभी के बारे में भाई योग्यता कितनी दे रखी है, इन सभी के बारे में डिटेल में अपन ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर जाकर चर्चा करेंगे। तो चलो एक मिनट इस नोटिफिकेशन को भी पढ़ लेते हैं। तो जो आयु की गणना है, आयु की गणना कब होगी, तो इसके अंदर बता रखा है कि जो आयु की गणना है वो कब होगी, वह होगी जो अंतिम तिथि है। अंतिम तिथि है किसकी, जो फॉर्म अप्लाई करने की अंतिम तिथि है उससे आपकी आयु की गणना की जाएगी। आवेदन जो इसके अंदर शुल्क रहेगा वह कोई शुल्क नहीं है, यह फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो इसके अंदर कोई भी शुल्क नहीं दे रखा। अब जो इसको भरे कैसे, तो इसके अंदर आपको क्या है कि इसके लिए जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं वह जो बाईस मार्च है या उससे पहले पहले इसको भर सकते हैं। बीस तारीख, बीस फरवरी से आप इसको भर सकते हैं। अब जो भरने का जो लिफाफा आएगा, लिफाफा के ऊपर आपको क्या लिखना पड़ेगा, तो ये देखिए, ये लिखना पड़ेगा आपको लिफाफे के ऊपर। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो मैं आपको एक एक अक्षर लिखकर बोलकर बता देता हूँ। इसके अंदर लिखा हुआ है C A D M O dot A I R F O R C E. Next क्या है, station S T A T I O N.
नेक्स्ट है D A R J I P U R, next है V A D O D R A, फिर ब्रैकेट के अंदर आपको लगाना है Gujarat, G U R J R A T, Gujarat. Pin code number लिखनी है आपको, या इसके आगे आप लिख देना उनचालीस डबल जीरो बाईस। ये आपको इसके अंदर एड्रेस लिफाफे के अंदर भाई इस एड्रेस पर आपको आवेदन को भेजना है। अब भाई इसके अंदर क्या-क्या दस्तावेज लगेंगे, इन सभी की जानकारी हम जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके अंदर भी जानेंगे और आप यहाँ भी देख सकते हो। अन्य कुछ निर्देश दिए हुए हैं, ये यहाँ पर एक, यहाँ पर भी आप देख लीजिए कि इसके अंदर आपको ये लिखकर इसके अंदर आपको जो ब्रैकेट दिख रहा है इसके अंदर आपको पोस्ट लिखनी है कि इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। तो आप फायरमैन पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फायरमैन लिख सकते हो। तो अब इसके अंदर भाई आगे जितनी भी जानकारी है वो हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से देखते हैं। तो अब आप आ गए हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर। इसके अंदर आप देख सकते हो कि कौन-कौन सी पोस्ट भाई किस पोस्ट के लिए कितना क्या दे रखा है। तो आप इसके अंदर मैं विस्तार से आपको समझा देता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। आपने देखा ही है कि वायुसेना के अंदर, भारतीय वायुसेना के अंदर यह भर्ती आई हुई है। इसके अंदर जो आपकी एज रखी जाएगी 18 से 25 रखी जाएगी। ये पोस्ट दी हुई है, नाम ऑफ पोस्ट, किस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है। तो हम चलते हैं अपन जो फायरमैन की पोस्ट है उसकी तरफ चलते हैं कि फायरमैन की पोस्ट के लिए क्या-क्या दे रखा है। तो ये आ गए हम फायरमैन की पोस्ट के लिए, हम यहाँ पर आ गए हैं। तो अब जो इसकी जो डिटेल दे रखी है उसको विस्तार से जानते हैं कि इसके अंदर कैसा क्या कंडीशन रखी गई है। तो इसके अंदर सर्वप्रथम तो बता रखा है मैं थोड़ा नीचे, हाँ ये देखिए, अब देखिए आप कि इसके अंदर बता रखा है दसवीं पास, फर्स्ट बता रखा है, यहाँ पर बता रखी है। एक मिनट, थोड़ा छोटा हो रहा है, इसी में थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा, कोई बात नहीं, इतना ही रहने देते हैं। तो अब ये देखिए, मैं आपको वैसे समझा देता हूँ, लिख लिख कर नहीं समझाता हूँ, क्योंकि लिखने से क्या होता है कि नीचे वाली फिर लाइन वो दब जाएगी, फिर आपके समझ में नहीं आएगा। तो इसके अंदर सर्वप्रथम तो मांगा गया है किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कि दसवीं जो पास है आपकी, वो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से या विश्वविद्यालय से पास होनी चाहिए। आप दसवीं पास या इसके सम, समक्ष कोई डिग्री आपके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या दे रखा है कि राज्य अग्निशमन सेवा, यहाँ पर दे रखा है कि राज्य अग्निशमन सेवा या मान्यता प्राप्त संस्था के तहत अग्निशमन में परीक्षण प्राप्त होना चाहिए। सेकंड दे रखा है आपको, सेकंड नहीं नहीं ये थर्ड हो गया, कोई बात नहीं, थर्ड को देख लेते हैं हम। सेकंड तो हमने बता ही दिया आपको। थर्ड दे रखा है कि अग्नि जो इसके अंदर जो फायर फाइटिंग, फायर फिटिंग, ये जितने भी टाइप्स हैं इनके, तो इसके अंदर दे रखा है कि जो अग्निशमन के जो उपकरण हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे आप देख सकते हो आग बुझाने के उपकरण यानी होज फिटिंग, आग बुझाने के उपकरण हो गया भाई, एक्सटिंग्विशर वगैरह, होज फिटिंग वगैरह, जितने भी आग बुझाने के उपकरण हैं, जैसे होज फिटिंग हो गया, उनके रख रखाव से संबंधित जानकारी भी होनी चाहिए। तो जैसे भाई किन किन के बारे में पता होना चाहिए, तो जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर ले सकते हैं, फायर इंजन के बारे में पता होना चाहिए, फायर पंप के बारे में पता होना चाहिए, जो फायर उपकरण है उनके अंदर आ जाता है ब्रांच आ गई, ब्रांच आ गई, फोम ब्रांच आ गई, जितने भी ये उपकरण हैं इनके बारे में पता होना चाहिए। तो जो अब जो फोर दे रखा है, फोर क्या दे रखा है, फोर दे रखा है कि जो कड़े कर्तव्य, कड़े कर्तव्य पालन करने की शारीरिक रूप से क्षमता होनी चाहिए या शारीरिक रूप से फिट होना चाहिए।
कि जो कैंडिडेट है वह शारीरिक रूप से फिट एवं मजबूत होना चाहिए कड़े कर्तव्यों का पालन करने के लिए। अब इसके अंदर फिजिकल के अंदर क्या क्या रहेगा तो इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो फिजिकल में क्या रहेगा कि जो इसके अंदर बताया गया है हाइट विदाउट शूज, कि हाइट बिना शूज पहने यानी कि जूतों के बिना हाइट कितनी होनी चाहिए कैंडिडेट की, तो वो होनी चाहिए एक पैंसठ हाइट होनी चाहिए, एक पैंसठ हाइट होनी चाहिए। और जो एस सी एस टी वाले हैं, एस सी एस टी के जो स्टूडेंट है उनको 2.5 सेंटीमीटर की छूट दी जाएगी। यानी उनकी हाइट कितनी होनी चाहिए, तो एक पैंसठ में से आप दो पॉइंट फाइव है, टू पॉइंट फाइव है, उसको माइनस करोगे तो one sixty two point five centimetre आएगा। अब चेस्ट क्या है, नेक्स्ट देखिए आप चेस्ट, तो भाई चेस्ट कितना होना चाहिए, तो बिना फुलाए हुए चेस्ट होना चाहिए इक्यासी पॉइंट पाँच सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए। और फुला करके चेस्ट कितना होना चाहिए, तो फुला करके चेस्ट होना चाहिए वो होना चाहिए 85 सेंटीमीटर। यानी अंतर कितना होना चाहिए कि फुलाउट कितनी होनी चाहिए, तो इक्यासी पॉइंट पाँच और फोर पॉइंट पाँच पिचासी हो गए, यानी फोर पॉइंट पाँच सेंटीमीटर फुलाउट होनी चाहिए चेस्ट के अंदर। अब वेट कितना होना चाहिए, तो इसके अंदर जो वेट होना चाहिए वो वेट होना चाहिए कितना होना चाहिए, पचास के जी इसका वेट होना चाहिए। किसका, कैंडिडेट का पचास के जी वेट होना चाहिए। चलो अब देख लेते हैं, वेट की हमने बात कर ली। अब नेक्स्ट भाई क्या क्या आएंगे उनके बारे में चर्चा करते हैं। तो नेक्स्ट जो दे रखा है इसके अंदर नेक्स्ट दे रखा है कि जो फायरमैन है यानी कैंडिडेट को नेक्स्ट क्या करना है, fireman लिफ्ट। Fireman lift. अब फायरमैन लिफ्ट क्या होती है कि जो आपको इसके अंदर क्या करना है कि जो छियानवे सेकंड, नाइन्टी सिक्स सेकंड के भीतर वन एटी थ्री यानी एक सौ तिरासी मीटर की दूरी पर, यानी कि एक सौ तिरासी मीटर की दूरी पार करके आपको जाना है। कैसे पार करनी है? तिरसठ पॉइंट पाँच यानी तिरसठ पॉइंट पाँच किलो के आदमी को आपको अपने कंधों पर उठाना है, उसे उठाकर एक सौ तिरासी मीटर जाना है छियानवे सेकंड के भीतर। छियानवे सेकंड के भीतर आपको ये दूरी पार करनी है। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है इसके अंदर, नेक्स्ट दे रखा है two point seven, two point seven metre आपको लॉन्ग जंप्स, लॉन्ग जंप्स क्या है आप समझ सकते हो कि इंग्लिश में भाई किसी किसी ने तो समझ लिया होगा, लेकिन कुछ स्टूडेंट नहीं समझ पाए होंगे। तो लॉन्ग जंप से आप समझ सकते हो कि लंबी कूद, आपको लंबाई कूदनी है भाई, लंबी कूद आपको करनी है। तो 2.7 मीटर, अब मीटर से आपके समझ में नहीं आ रहा होगा तो एक मीटर के अंदर कितना होता है, लगभग 3.28 फीट होता है एक मीटर के अंदर। तो ये, ये बता रखा है two point seven, two point seven metre लगभग में आप इसको मान सकते हो, इस 9 मान सकते हो, लगभग 9 फीट आपको लंबी कूद करनी है। अब नेक्स्ट क्या दे रखा है, नेक्स्ट है आपको यूजिंग मीटर 30 मीटर, इसके अंदर आपको क्या दे रखा है कि जो 30 मीटर, नहीं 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 सॉरी, इसके अंदर 3 मीटर लगभग में आप मान सकते हो, 3 मीटर से आप मान सकते हो लगभग में साढ़े नौ दस फीट ही मान लीजिए आप, 10 फीट की जो रस्सी है उस पर आपको चढ़ना है, पैर और हाथों, यानी यहाँ पर दे रखा है हैंड्स एंड फीट, कि जो हाथ और आप पैर को दोनों का सहारा ले सकते हैं और 3 मीटर ऊंची रस्सी पर आपको चढ़ना है।
समझ चुके हैं आप, हमें आशा है। अब नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं जो फायरमैन की जो वैकेंट फायरमैन की जो पोस्ट है उसकी तरफ चलते हैं। ये भी फायर, इसके फायरमैन के बारे में तो हमने समझ लिया फिजिकल के अंदर क्या क्या होगा। अब जो फायरमैन की जो पोस्ट है उसके अंदर आगे और क्या क्या दे रखा है, तो इसके अंदर क्या क्या दे रखा है भाई, कितनी क्या वो रहेगी सैलरी रहेगी। तो इसके अंदर सैलरी रहेगी वो रहेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ मिनिमम आपकी सैलरी रहेगी। अब आप हम वो देखते हैं, सीधे उस पर चलते हैं कि how to apply फॉर्म, कि फॉर्म को हम अप्लाई कैसे करें। हर स्टूडेंट को यही कन्फ्यूज़न हो रहा है कि सर इसको अप्लाई कैसे करें। तो जो इसके अंदर दे रखा है eligible candidate can apply about airport, इसके अंदर दे रखा है कि जो योग्य उम्मीदवार है वह वह हिंदी व इंग्लिश, वह वायुसेना स्टेशन में अपनी मनपसंद के अनुसार अप्लाई कर सकता है, किसी भी भाई हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। नेक्स्ट क्या दे रखा है, अप्लाई। अब ये देखिए इसके अंदर क्या दे रखा है कि जो ये देखिए यहाँ पर इसके अंदर ये दे रखा है कि जो ये यहाँ पर है ये आपको लिफाफे के ऊपर लिखना है, और जो ये ब्रैकेट बचे हुए हैं इनके अंदर आपको अपनी मनपसंद के अनुसार अपनी पोस्ट लिखनी है, राइट। अब इसके अंदर पोस्ट के अंदर आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कैसे पोस्ट करें, इन सभी के बारे में विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर ये भी दे रखा है कि जो आपको इसके ऊपर दस रुपए का जो डाक टिकट है वह लगाना होगा। अब नेक्स्ट क्या दे रखा है, नेक्स्ट देखते हैं कि जो आवेदन की अंतिम तिथि है, लास्ट डेट है, वो लास्ट डेट कितनी है, कि लास्ट डेट स्टार्टिंग डेट से तीस दिन तक इसकी लास्ट डेट रहेगी। अब डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको क्या-क्या लगाना होगा, तो डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको लगाना होगा all documents support education age, yes, इसके अंदर आपको लगाना होगा एक तो दसवीं की मार्कशीट लगानी होगी आपको। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट लगाना होगा आपको मूल निवास। नेक्स्ट है जाति प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। और एक्सपीरियंस, अगर आपके पास एक्सपीरियंस बोल रखा है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट है यानी अनुभव प्रमाण पत्र है तो आप लगा सकते हो, अन्यथा रहने दें। अब नेक्स्ट क्या दे रखा है, नेक्स्ट ऑप्शन दे रखा है OBC, OBC candidate apply relation. Next दे रखा है ओबीसी के कोटे के बारे में। इसके अंदर ओबीसी कोटे के बारे में दे रखा है, तो आप इसके अंदर देखिए, तो इसके अंदर जो ओबीसी के छात्र आरक्षित कोटे के लिए आवेदन करने वाले हैं उनके पास, उन उम्मीदवारों के पास क्या होना चाहिए, उन उम्मीदवारों के पास सेंट्रल का जाति होना चाहिए, यानी सेंटर का उनके पास जाति होना चाहिए। नेक्स्ट क्या दे रखा है, नेक्स्ट दे रखा है the ex serviceman is submitted copy book detail education complete S C S T O B C U R. तो इसके अंदर ये बोलना क्या चाहता है कि ये बोलना ये चाहता है, इसके अंदर ये बोलना यह चाहता है, मैं बताता हूँ एक मिनट। हम्म, अब देखिए इसके अंदर ये बोलना क्या चाहता है कि ये बोलना यह चाहता है एक्स जो एक्स सर्विसमैन है उनके बारे में पत, बोलना चाह रहा है कि जो भूतपूर्व सैनिक है, एक्स सर्विसमैन है, उनके जो आवेदन है वो आवेदन कर रहे हैं तो उन आवेदन के साथ अपना प्रमाण पत्र अवश्य लगाए, यह यह बोलना चाह रहा है।
तो चलो अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अब नेक्स्ट क्या दे रखा है कि जो भाई एज रिलेशन, इसके अंदर भाई छूट दे रखी है आपको एज के अंदर। तो जो ओबीसी वाले स्टूडेंट हैं, ओबीसी वाले स्टूडेंट को कितनी छूट दे रखी है, तो ओबीसी वालों स्टूडेंट को दे रखी है तीन वर्ष की छूट इसके अंदर दे रखी है। जो एससी एसटी है वाले हैं उनको पाँच वर्ष की दे रखी है। और जो विकलांग है, विकलांग है उन स्टूडेंटों को, विकलांग भाई किसी भी तरह से विकलांग हो सकते हैं, तो उनको दे रखी है दस वर, दस वर्ष की छूट इसके अंदर दे रखी है। और जो आयु की गणना, नेक्स्ट ये भी बता रहा है कि जो आयु की गणना है वह अंतिम तिथि से की जाएगी, आवेदन की अंतिम तिथि से की जाएगी। तो चलो ये हमने देख ही लिया। अब नेक्स्ट दे लग, दे रखे हैं, नेक्स्ट दे रख दे जो देख लेते हैं अपन इम्पोर्टेंट जो तथ्य बनता है वह देख लेते हैं कि क्या दे रखा है डिपार्टमेंट, इसके अंदर क्या दे रखा है कि जो डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं, अधिकार अधिकारी हैं, वो बता रखे हैं कि जो प्रमाण पत्र है, अगर प्रमाण पत्र किसी में भी विदाउट डिटेल, यानी प्रमाण पत्र किसी के अंदर भी अगर कोई कमी पाई जाती है तो उसे सरकारी तौर पर खारिज कर दिया जाएगा, राइट। और जो आगे दे रखा है, जो आधिकारिक जो बोर्ड है उसका ही निर्णय अंतिम होगा। नेक्स्ट क्या दे रखा है, नेक्स्ट दे रखा है application after due date. Next दे रखा है कि जो एप्लीकेशन है यानी जो आवेदन है, नियमित तिथि के बाद आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। कि जो भाई आप ये मान लीजिए भाई पाँच तारीख लास्ट डेट है, तो आपका जो अपन आपने जो लिफाफा भेजा है वह छः तारीख को पहुंच रहा है बोर्ड के पास, तो उस पर कोई विचार नहीं किया जाएगा कि आपने कब इस पोस्ट को पोस्ट किया था, वह किसी कारणवश यह किस किस कारण से यह देरी से पहुंच पाया, इस पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। जो लास्ट दे रखी है डेट, उससे पहले पहले आपका जो लिफाफा है वह आपका आवेदन है वह पहुंचना चाहिए बोर्ड के पास में। नेक्स्ट क्या दे रखा है, the date time place of exam next दे रखा है कि जो पात्र जो उम्मीदवार रहेंगे उनको परीक्षा की तिथि, समय और स्थान के लिए डाक द्वारा सूचित किया जाएगा। अब डाक देरी से पहुंचता है तो उसके लिए संगठन किसी भी प्रकार जिम्मेदार नहीं रहेगा। यह इसके अंदर बताया रखा है, किसी भी प्रकार संगठन जिम्मेदार नहीं रहेगा। क्या तो आप जिम्मेदार रहेंगे या पोस्टमैन जो पहुंचा रहा है आपके पास वो जिम्मेदार रहेगा। संगठन किसी भी प्रकार इसके लिए जिम्मेदार नहीं रहेगा। तो आप अपने जो पोस्ट मास्टर है, पोस्टमैन है, उससे आप चर्चा करते रहे कि सर कब क्या आ रहा है। भाई आप उसे ऐसे बता देना कि सर मेरी एक पोस्ट आएगी तो आप मेरे को आते ही सूचित कर देना। तो इसके लिए भाई बोर्ड किसी भी तरह या संगठन किसी भी तरह जिम्मेदार नहीं रहेगा। या तो आप जिम्मेदार रहेंगे या भेजने वाला जो आपके पास लेकर आएगा वो जिम्मेदार रहेगा। नेक्स्ट क्या दे रखा है, S C S T ex candidate second class. तो इसके अंदर ये बोल रखा है कि जो इसके अंदर क्या बोलना चाहता है कि सभी रेल यानी जो सभी कैंडिडेट हैं वह रेल किराए के लिए पात्र रहेंगे, चाहे वह फिर ओबीसी का कैंडिडेट हो या एससी एसटी का कैंडिडेट हो या विकलांग या भूतपूर्व सैनिक हो, सभी किराए के लिए पात्र रहेंगे। तो अब इसके अंदर यह हमने इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर ली है। अब इसके जो फॉर्म है, फॉर्म है वह कौन सा है, तो ये देखिए इसका फॉर्म हो गया। इसके अंदर आपको यहाँ पर आपकी फ़ोटो लगा देनी है।
यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो लगा देनी है, नाम वगैरह लिख देना है, फादर वगैरह, फादर का नाम लिख देना है, डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है। ऐसे आप इसको परमानेंट एड्रेस वगैरह सब कुछ लिख सकते हो। इसको भरकर आप अपनी पोस्ट में, जो आपकी पोस्ट ऑफिस है वहाँ से आप पोस्ट कर सकते हो। जल्द से जल्द इसे पोस्ट करें। आपको अगर ये फॉर्म नहीं मिल रहा है तो आप हमें व्हाट्सएप पर हाई लिखकर ये जो आई हुई है फायरमैन, आप लिख देना हाय सर, नीचे लिख देना fireman post form apply PDF send, तो मैं आपको वहाँ पर पीडीएफ सेंड कर दूँगा। अब सर आपके व्हाट्सअप नंबर कितने हैं, ये भी कन्फ्यूज़न हो रहा होगा आपको, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे व्हाट्सअप नंबर मिल जाएंगे, तो वहाँ पर आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हो। सभी को मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया है, फिर भी आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और एक बात और बता दूं कि जो अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ताकि आपको आने वाली इंडिया में आने वाली फायर डिपार्टमेंट से संबंधित सभी प्रकार की जॉबों का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो आपको अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, ताकि हर स्टूडेंट इसका जो फॉर्म है कैसे अप्लाई करना है उनके बारे में अच्छी तरह जान सके। तो अब हमने इसके अंदर देख लिया। और अगर आपने अभी तक हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे ज्वाइन नहीं किया है, इंस्टाग्राम है वहाँ पर आप हमें फॉलो नहीं किया है आपने, तो आप वहाँ से जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके अंदर आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप ज्वाइन या फॉलो कर सकते हो। तो आज की वीडियो में हम यहीं तक, आज के लिए यहीं तक। जय हिंद, जय भारत।